raj kundra की मुश्किलें भी हाल फिलहाल तो कम नहीं होने वाली हैं। raj kundra को एक बार फिर से एक्सटेंडेड judicial custody में भेज दिया गया है। क्या है इस judicial custody का कारण, वो भी बता रहे हैं कोर्ट। चलिए जानते हैं इस वीडियो के अंदर। Hello, this is Lisa Gangwani. Tuesday यानी कल के दिन जो है raj kundra की judicial custody complete होनी थी, but then, uh, while he was presented to the court वो judicial custody खत्म होने के बजाय एक्सटेंड हो गई। और एक्सटेंशन का कारण जो था वो थे, uh, जो दलीलें पेश की गई थी by lawyers and by, uh, people who have kept in kept him in his, uh, judicial custody, यानी कि जो पुलिस ऑफिसर्स थे या फिर जो भी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स और इन्वेस्टिगेटिंग टीम थी, उन्होंने कुछ ऐसी अपनी, अ, प्रॉब्लम्स को सामने रखा, कुछ ऐसी दलीलें सामने रखी कि raj kundra की न्यायिक हरा-, हिरासत खत्म होने के बजाय यानी कि judicial custody खत्म होने के बजाय और एक्सटेंड हो गई है। दरअसल उनका ये साफ कहना है कि अगर raj kundra बाहर जाते हैं, if he is set free in the world, तो वो जाके सबसे पहले इन, अ, जो भी एविडेंसेस हैं उनको टैम्पर करने की कोशिश करेंगे। हो सकता है जो भी विटनेसेस हैं उनको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करें और इससे केस पर बहुत बुरा असर पड़ सकता है। आपको बता दें पोर्नोग्राफिक केस में raj kundra arrest हुए हैं और उनकी मुश्किलें लगातार बढ़ती ही जा रही हैं। जहां उनको अरेस्ट कर लिया गया था और उनको judicial custody में रखा गया है, तो एक के बाद एक उनकी judicial custody भी एक्सटेंड होती जा रही है, उनको बेल नहीं मिल पा रही है। और इस बार इस दलील पर कि वो बाहर निकलते ही सबसे पहले एविडेंसेस को टैम्पर करेंगे, सबसे पहले वे-, इन अपने जो विटनेसेस हैं उनको इन्फ्लुएंस करेंगे, इसके चलते कोर्ट ने उनकी judicial custody को और बढ़ा दिया है। तो भाई इस पूरी खबर को सुनकर आप सभी लोगों का क्या, अ, रिएक्शन है, क्या कहना चाहेंगे आप लोग, जल्दी से लिखकर बता दीजिए हमें कमेंट सेक्शन में। बाकी Bollywood, television, Bigg Boss OTT, हर तरह की खबरें आपको हमारे चैनल पर मिलने वाली हैं, तो हमारे साथ जुड़े रहिए।